सब्सक्राइब कीजिए टेक्नोविक क्रान चैनल को और बेल आइकन बजाईए आल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए हैनली ओपो वालों ने अपने ओपो A74 5G के अंदर ColorOS 12.1 का C.46 का न्यू अपडेट जो है डोलिंग आउट करना स्टार्ट कर दिया है और इस अपडेट को काफी सारी यूजर ने अपने डिवाइस के उपर अपडेट भी कर लिये है और मैं भी इस अपडेट को 5-6 दिनों से यूज कर रहा हूँ और इस अपडेट का जो टेस्टिंग है काफी अच्छे तरीके से कंप्लीट हो चुका है और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊँगा कि कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है कौन से बक्स फिक्स हुए है और क्या कुछ नए चेंजेज देखने को मिलता है सभी कुछ बताने वाला हूँ दोस्तो पूरा वीडियो देखिएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब यहाँ पर बक्स और फीचर्स के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप इसके अबाउट डिवाइस चेक आउट कर सकते हैं जहाँ पर आपको आफिस्यल वर्जन देखने को मिलता है और ओपो A74 का मॉडल नंबर CPH2263 देखने को मिलता है बात की जा इस अपडेट के बेसिक इंफरमेशन की तो यहाँ पर आपको C.46 का न्यू अपडेट देखने को मिलता है और इस अपडेट का जो साइज है 73.77 MB का है और यह आपको ColorOS 12.1 के साथ आफिस्यल वर्जन देखने को मिल जाता है बात की जा इस अपडेट के बाद इसके Security Patch की तो यहाँ पर आपको 5 अगस्त 2022 के साथ Latest Enhanced Android Security Patch देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ इसके लाओ बात की जा अगले चेंज की तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे non-issue थे bugs और देखने को मिलता था उसको यहाँ पर fix करके पूरे के पूरे system performance और उसके overall system stability को optimize and improve किया है जिससे की आर भी better experience देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ साथ ही दोस्तों जो apps opening closing है उसको भी यहाँ पर optimize करके better कर दिया है जिससे की आपको और भी better experience के साथ apps opening closing देखने को मिलता है साथ ही साथ कोई-कोई user को कभी-कभी जो है lagging issue देखने को मिलता था तो उसको भी थोड़ा reduce कर दिया है लेकिन दोस्तों अभी भी किसी-किसी user को lagging issue देखने को मिलता है मेरे को दोस्तों यहाँ पर इस update के बाद अभी तक कोई भी lagging issue देखने को नहीं मिला है इसके लाओ बात की जाएगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो screen flickering का अगर दोस्तों आपके phone का screen आफ होने के लिए brightness जो है low होता है dim होता है तो उस time पर आपको flickering issue देखने को मिलता है बीज में lining देखने को मिलता है तो यह flickering problem जो है आपको इस update के साथ देखने को मिल जाता है इसके लाओ बात की जाए अगले change या new features की तो वो आपको मिलता है दोस्तों setting के अंदर home screen and lock screen में lock screen section के पास clock style का यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको दो types के horizontal और vertical का clock style change करने का option देखने को मिलता है जिसे आप apply करेंगे तो आप अगर lock screen करते हैं तो आपको कुछ इस type से देखने को मिलता है और अगर दोस्तों यह features आपके में नहीं है तो मैंने अपने टेलिग्राम ग्रूप में clock apps का apk file share कर दिया है आप वहाँ पर जाकर download करके install कर सकते हैं install करने के बाद आप अपने phone को एक बार restart कर लिजेगा तो आपको यह features देखने को मिल जाएगा इसके लावा बात की जाए अगले features की देखेंगे दोस्तो पहले आपको music control तक का ही screen of gesture देखने को मिलता था लेकिन यहाँ पर नीचे देखेंगे तो more के option में यहाँ पर काफी सारे function के थूँ आप screen of gesture को use कर सकते हैं यहाँ पर देखेंगे अगर आप screen off में ASAP में drawing करते हैं तो यहाँ पर आपको calculator open हो जाता है लेकिन दोस्तो आप drawing करते हैं तो यहाँ पर आपको lock screen मंगता है जैसे ही lock screen open करेंगे तो आपको direct calculator apps देखने को मिल जाएगा उसी साथ यहाँ पर और भी shortcut या screen of gesture set कर सकते हैं जो कि आप अपने use के नुसार यहाँ पर आप set कर सकते हैं तो यह सारे screen of gesture features जो हैं इस update के साथ देखने को मिल जाता है इसके अलावा बात की जाए अगले features की तो वो आपको मिलता है दोस्तो setting के अंदर nichexite system setting के अंदर system navigation के अंदर gesture mode में switch to previous app का अगर दोस्तो आप gesture mode यूज करते हैं और अगर आप left या right swap करके कोई से भी function से back जाते हैं लेकिन दोस्तो उस left या right को hold करके रखते हैं तो आपको यहाँ पर app switching का option देखने को मिल जाता है I mean जो previous apps हैं उसमें आप switch हो सकते हैं तो यहाँ पर देखेंगे मैं जैसे ही left या right को हलका से swap करके hold रखता हूँ तो यह automatic switch हो जाता है एक apps से दूसरे apps में तो यह features भी आपको इस update के बाद देखने को मिल जाता है इसके लावा बात की जा अगले features की तो वो आपको मिलता है दोस्तो power menu के अंदर 8 control या cat control का option देखने को मिलता है लेकिन दोस्तो आप Android वर्जन में जाकर clock को अगर आप 12 में रखते हैं दोनों सुईयों को तो उसके बाद आपको यहाँ पर power menu में cat control का option देखने को मिल जाता है जिसके तुरू आप cat control को कुछ इस टाइप से apply कर सकते हैं और use कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप से power menu का option या power menu new देखने को मिल जाता है एंड गे इस बात की जाए इस update के बाद इसके battery performance की तो यहाँ पर आप check out कर सकते हैं इसका जो battery performance है वो पहले से better देखने को मिलता है पहले जो थोड़ा बहुत battery draining का problem होता था उसको यहाँ पर reduce करके battery backup battery users को improve कर दिया है जिससे कि आपको better battery backup battery users देखने को मिलता है साथ ही दोस्तो जो charging speed है वो भी यहाँ पर सही देखने को मिलता है I mean charging करने के time आपको better charging speed देखने को मिलता है लेकिन दोस्तो किसी किसी user को charging speed में problem देखने को मिलता है I mean किसी किसी user को late charging का issue देखने को मिलता है मेरे में यह problem नहीं है मेरे को properly charging speed जो है सही देखने को मिल जाता है साथ ही दोस्तो जो charging के time पर hitting issue देखने को मिलता था वो भी यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है एंड़ इस बात की जाए इस update के बाद इसके game performance की तो यहाँ पर भी जो game performance है वो काफी अच्छा देखने को मिलता है पहले जो game में थोड़ा सा lagging issue देखने को मिलता था बीच बीच में जीटर और frame drop issue देखने को मिलता था उसको यहाँ पर fix करके पूरे के पूरे game performance को improve कर दिया है जिससे कि आप game खेलते हैं game play करते हैं तो आपको better performance देखने को मिल जाता है बट यहाँ पर दोस्तो अगर आप game खेलते हैं तो आपको थोड़ा hitting issue देखने को मिल जाता है तो यह था दोस्तो इस update का full review दोस्तो यह update आपको मिला है कि नहीं मिला है और अगर मिला है तो कौन-कौन से bug से देखने को मिलता है मुझे comment करके जरूर बताना तो इतना ही था दोस्तो इस video में वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक से और सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए goodbye and take care दोस्तो